आज मैं किसी Pashu Mandi में नहीं हूं और आपकी आंखें जो इस वीडियो को देख रही है वो बिल्कुल सत्य देख रही है, बिल्कुल सच है। दो बच्चे देख सकते हैं किस तरह से गाय के थनों में मुंह लगाकर दूध पी रहे हैं और ये गाय तो अपने बच्चे के साथ-साथ दूसरे गाय के बच्चे को भी दूध पिला रही है। मंडी में ये बच्चा भटक रहा था तो मैंने लेकर अपने यहाँ पर आ गया हूँ, तो उसका भी डिटेल देंगे। ये बात बहुत हैरत की है कि आखिरकार ये कैसे पॉसिबल है कि इंसान के बच्चे गाय के थनों से डायरेक्ट दूध पी रहे हैं और गाय कुछ भी नहीं बोल रही है। तो ये बिल्कुल चौंका देने वाली बात है और मैं ये चीज़ देखकर बिल्कुल दंग रह गया। तो मैं सोचा कि ये चीज़ लोगों में शेयर करना चाहिए। हालांकि ऐसा हो सकता है कहीं पे कोई भी शहर गांव में कोई गाय बच्चे को दूध पिला सकती है, लेकिन मैंने कभी इससे पहले नहीं देखा। आप लोगों ने देखा है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे लिए बिल्कुल ये यूनिक था, इसीलिए मैंने सोचा कि लोगों में शेयर करूं ये चीज़। और बहुत आसानी से दोनों बच्चे दूध पी रहे थे इसमें। अभी ये बच्चा दूध पी रहा देख सकते हैं और गाय कुछ भी नहीं बोल रही है, बिल्कुल शांत स्वभाव की गाय शांति से खड़ी हुई है और बहुत आसानी से दूध पिला रही है। ऐसा लग रहा है कि अपने बच्चे को दूध पिला रही है, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हो रहा है। और ये देख सकते हैं, नस्ल की बात की जाए तो कांकरेज नस्ल की ये गाय है। क्रॉस ब्रीड में हंड्रेड परसेंट ये कांकरेज गाय नहीं है, लेकिन काफ़ी मज़ा आ गया यार। आप लोग ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। देसी गाय के लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है, तो लाइक ज़रूर कर दें। बहुत सारे भाई बोलते हैं हॉलिस्टीन फ्रीजियन गाय जैसी कोई भी शांत स्वभाव की गाय नहीं है, तो मैं समझता हूँ कि कांकरेज जो हमारी देसी नस्ल है उससे शांत स्वभाव की कोई गाय नहीं है। चलिए बात कर लेते हैं इस गाय की। इस गाय का डिटेल देने से पहले एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि जो भाई चैनल पर अगर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं Pashu Mandi का अपने यूट्यूब चैनल पर लगातार अपडेट देता रहता हूँ। Pashu Mandi में कितने लीटर वाली गाय क्या प्राइस में मिल जाती है, तो जो भाई नए हैं उनसे कहूँगा कि ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि Pashu Mandi का आपको डिटेल मिलता रहे हमारे चैनल द्वारा। मैं इस बच्चे के बारे में बात करना चाह रहा हूँ जो Ainkho Pashu Mandi में ये गाय का बच्चा बिल्कुल भटक रहा था और किसी डेयरी फार्मर भाई ने गाय खरीदी और इस बच्चे को मंडी में ही छोड़कर चले गए। इसलिए नहीं कि वो भूल गए, बल्कि जानबूझकर इस बच्चे को छोड़ा गया। और कई केस ऐसे मैंने देखे हैं और सुना भी है कि डेयरी फार्मर जो होते हैं ना, वो दूध पिलाने के चक्कर में मेल बच्चा जो होता है बाछा, उसको छोड़ देते हैं या फिर कोई मंडी में अगर किसी को ज़रूरत होता है तो उसको दे देते हैं, माँ से अलग कर देते हैं बच्चे को। तो इस तरह का काम ना करें, बच्चे को माँ से जुदा ना करें। बीस दिन अठारह दिन का बच्चा है ये और अपनी माँ से ये जुदा हो गया। वो तो खैर ये कहें कि ये गाय इस बच्चे को बहुत आसानी से दूध पिला रही है, किसी तरह का कोई समस्या नहीं है। तो अभी मेरे घर पे ही है बच्चा और मैं ये बच्चे को फ्री ऑफ कॉस्ट किसी भी भाई को दे दूंगा। अगर किसी को ज़रूरत है तो किसी भाई के गाय का बच्चा का अगर मॉर्टेलिटी हो गया है और वो बच्चा अगर लेना चाहते हैं, अपने गाय के साथ रखना चाहते हैं तो फ्री ऑफ कॉस्ट दे दूंगा। हालांकि मैंने इस बच्चे के पीछे अपने घर तक लाने में साढ़े चार पाँच सौ रुपया खर्चा किया है, लेकिन मुझे पैसे नहीं चाहिए। अगर किसी का ज़रूरत पूरा हो जाता है यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी और ये बच्चे का भी जीवन बच जाएगा। तो ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और इतना शेयर करें आप लोग कि ये बच्चे का जीवन बच जाए और कोई अगर लेना चाहे तो आकर हमारे पास से ले ले। और हालांकि अगर कोई नहीं भी लेगा तो भी कोई मुश्किल नहीं है, मेरे पास ये गाय है, जब तक ये गाय है इसे मिल्किंग कराएंगे और ज़रूरत पड़ी तो मैं बाहर से भी दूध लेके इस बच्चे को पिला लूँगा। और कुछ मेरे आसपास में भी डेयरी फार्मर भाई हैं तो उनसे संपर्क करेंगे, शायद उन्हें कोई ज़रूरत होगी तो इस बच्चे को उन्हें दे देंगे, या फिर कोई किसान भाई की गाय है और उसके बच्चे की मॉर्टेलिटी हो गई है तो उन्हें दे देंगे। कोई भी ऐसा व्यक्ति मिलेगा जो इस बच्चे को पाल सके, रख सके, ऐसे व्यक्ति को देना है। तो ज़रूर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और हमारा कोशिश कैसा लगा आपको ये ज़रूर कमेंट करके बताएं। तो आगे वीडियो Pashu Mandi की आएगी, तो Pashu Mandi का वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।